जय हरनाम सभी भाइयों को। कैसे हैं आप लोग? होप करता हूँ अच्छे होंगे और मज़े में होंगे, स्वस्थ होंगे, अच्छा फील कर रहे होंगे। तो आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आज आपको बताना चाहूँगा कि जैसा कि जितने भी नए व्यूअर्स मेरी वीडियो को देख रहे हैं, तो अगर वो बीच में से कोई पार्ट देख रहे हैं तो उनके लिए बहुत परेशानी होगी इस कॉन्सेप्ट को समझने में। तो मैं चाहूँगा कि आप जो भी मेरी वीडियोस को देख रहे हैं, so please part wise video को देखिए। जब पार्ट वाइज वीडियो को देखेंगे तभी आपको चीज़ें समझ में आएंगी, क्योंकि ये सौदा जो है ये बहुत ही अहम सौदा है, इसे ऐसे ही नहीं जान लेना। ये सौदा सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है और इसमें हमें ना सबसे बढ़िया करके डील करना होता है। अब जैसे कि मान लीजिए हम किसी कहीं सब्जी लेने जाते हैं, सब्जी लेने जाते हैं तो हम सब्जी वाले से बहुत मोल भाव करते हैं कि भैया धनिया कैसे दिया है, तो वो बताता है कि मैंने दस रुपये पाव धनिया, अरे दस नहीं आठ लगाओ, पाँच लगाओ, सही है। तो सब्जी में या फिर हम कोई भी चीज़ लेने जाते हैं, सामान लेने जाते हैं, तो हम बार्गेनिंग करते हैं कि हम ठोक बजाते हैं उसको कि हाँ भाई हमें इतने रुपए की सही चीज़ मिल रही है या नहीं मिल रही है। लेकिन जब आध्यात्म की बात आती है, जब कोई आध्यात्मिक ज्ञान की बात आती है, तो हम किन्हीं भी चीज़ों से ये सोचते हैं कि इनसे काम चल जाएगा। हम उन चीज़ों में ज़रा भी बार्गेनिंग नहीं करते, ज़रा भी सौदा नहीं करते और हम आंखें मीच के किसी भी चीज़ पे ऐसे ही ट्रस्ट कर लेते हैं। तो मेरा कहने का मतलब है, सच्चा ज्ञान वो होगा जिसे ठोक बजा के देखा जाएगा तब भी वो निर्मल में निकलेगा। जैसे कि सोना वो होता है जो खूब तपाया जाता है, खूब तपाया जाता है, तब भी वो निखरता है। ऐसे ही ये सच्चा ज्ञान जो है इसे बहुत ही बारीकी से समझ के आप इसी को अपने अंदर धारण करिए, क्योंकि जब चीज़ें समझ नहीं आएंगी तो कुछ भी समझ नहीं आएगा। तो इसलिए अगर मेरे वीडियोस को आपको देखना है तो प्लीज़ पार्ट वाइज देखिए, जिससे कि आपको सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से क्लियर हों। तो जय कल्कि, जय जगत पिते, पद्मा पते रमा पते। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो कल्कि भगवान का, मेरे प्रभु का, मेरे श्री हरनाम का। मैं तो सुपरमैन, मैं हूं हरनाम का फैन, सही है। जैसे गाना है ना, मैं तो सुपरमैन सलमान का फैन, मैं वो गाना नहीं गाता हूँ, मैं गाता हूँ मैं तो सुपरमैन हरनाम का फैन। हम सब श्री हरनाम के फैन हैं, जो आज इस दुनिया में जिन्होंने हमें जीवन दिया, जो हमें जीने की प्रेरणा दे रहे हैं, वही वो कल्कि अवतार स्वयं हैं, जो इस समय धरती पे आके अपने जीवों को चेता रहे हैं, अपने दिव्य ज्ञान को दुनिया के हर कोने तक पहुंचा रहे हैं।
तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का वीडियो भी बहुत मज़ेदार होने वाला है। आज के वीडियो में हम थोड़ा सा कॉम्बो लेंगे, थोड़ी सी चीज़ें हम, जैसे मैं पहला टॉपिक आपको बताता हूँ, पहला टॉपिक हम लेंगे उसके जैसा कोई नहीं। वो जो दिव्य पुरुष महापुरुष कल्प के अंत में आते हैं उनके जैसा कोई नहीं होता। कल्कि अवतार के जैसा ना कोई हुआ है ना कोई होगा। तो इसका प्रमाण हम शुरू करते हैं। इसका प्रमाण आपको दे रखा है <clears throat> Rigveda मंडल 10 सूक्त 129 श्लोक 2 पेज नंबर 1100 पे इसका प्रमाण दिया है कि उस महापुरुष के जैसा और धरती पर कोई नहीं होता। कि कितने लोगों ने मुझसे बोला कि सर ऐसा कैसे होगा कि एक ही इंसान सही होगा बाकी सब गलत होंगे। तो मैंने आपको बताया कलयुग में केवल एक अवतार आता है, इसीलिए उसी से मुक्ति का मार्ग खुलता है और कोई मुक्ति का मार्ग नहीं होता है। तो वो जो पुरुष आता है उसके जैसा ना ही संसार में कोई हुआ है ना ही आगे कोई होगा। इसका प्रमाण आपको ऋग्वेद मंडल 10 पे दिया है। नेक्स्ट प्रमाण पे आते हैं। नेक्स्ट है गुरुमुख सिद्धांत भाग एक, डेरा व्यास प्रिंटेड किताब है ये, पेज नंबर 513 है। खंड हरनाम ही असली पूजा है, ये खंड है। इसमें दिया है अगर कोई अपना शरीर काट काट के अग्नि में होम कर दे या बर्फ में गला दे तो भी उसकी तुलना में यह कुछ नहीं हो सकता। कि अगर मान लीजिए कि ये ज्ञान अगर आपको मिल गया है तो अगर आप इसके बदले में अपने शरीर का रोम रोम काट के आग में भी चढ़ा देंगे या बर्फ में अपना पूरा शरीर भी गला देंगे तब भी आप इसका कर्ज नहीं चुका सकते। शीश जिए दियो जो गुरु मिले तो भी सस्ता जान। कह रहे अगर अपना गला भी काट के दे दोगे, अगर शब्द गुरु आपको मिल जाएगा और आप गला भी काट के दे दोगे, दे दोगे तब भी वो सस्ता है। कह रहे हैं अगर कोई अपना शरीर भी का रोम रोम भी काट के आग में होम कर दे तब भी इसकी तुलना नहीं की जा सकती। ये वो ज्ञान है, ये वो दिव्य ज्ञान चल रहा है जो आजकल लोगों को फ्री में मिल रहा है। तो इसका दोहा दिया है, तन बैसंतर हो मीरे एक रति कौल कटाए, तन मन सबदा ए करो अम दिन अगन जलाए। कह रहे हैं अगर अपने शरीर का रोम रोम भी काट के दे दोगे तो भी इस ज्ञान की तुलना नहीं हो सकती। ये ऐसा दिव्य ज्ञान होता है। फिर डॉट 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 करके आगे दे रहे हैं, हर नाम कुल ना पुजई सब दित्ती ठोक बजाए। कह रहे हैं बात को समझो, इस दोहे को दोबारा से सुनो।
कह रहे हैं, तन बेसंतर हो मीरे, एक एक रति कौल कटाए, तन मन सबदा ए करो अम दिनों अगन जलाए, डॉट डॉट डॉट, हर नाम कुल ना पूजी सब दित्ती ठोक बजाए। कह रहे हैं हमने ठोक बजा के पूरा देख लिया है कि हर नाम के समान कोई नहीं है। कह रहे हैं वर्तमान भूत भविष्य हमने सारे महात्माओं से उसकी तुलना कर ली है, लेकिन उनके समान कोई नहीं है, हर नाम के समान कोई नहीं है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट प्रमाण पे। नेक्स्ट प्रमाण है आपका ऋग्वेदा मंडल 10 पेज नंबर 1102 सूक्त 129 श्लोक 7। इसमें दिया है, यह विक-, यह विकृत सृष्टि जिससे उत्पन्न होती है इसका उद-, अधिष्ठा परमेश्वर ही है। वह पूर्णता जानता है, अन्य कोई पूर्णता जानने वाला नहीं है, ना ही होगा। कह रहे इस सृष्टि के रहस्य को केवल परमात्मा ही जानता है और उसके अलावा ना ही कोई जान सका है और ना ही कोई जानेगा। समझ रहे आप? तो केवल वही इस विधाता ही इन चीजों को जानता है, वो स्वयं आके ही इन लोगों को जनाता है, वरना और कोई नहीं जान सकता। अब आ जाते हैं नेक्स्ट प्रमाण पे। नेक्स्ट प्रमाण आपका बोल रहा है गुरु ग्रंथ साहिब में, श्री गुरु ग्रंथ साहिब में राग महला एक पंक्ति छह पेज नंबर बासठ, उसमें दिया है उसकी तुलना में ना कोई हुआ है, ना कोई है और ना ही कोई होगा। बोल रहे हैं उसकी तुलना में ना ही कोई हुआ है और ना ही कोई है और ना ही कोई होगा। फिफ्थ पे आ जाते हैं, पांचवा प्रमाण गुरु ग्रंथ साहिब में ही पेज नंबर 887 पे दिया है, रामकली महला पांच घरी दो, उपदेश करे करी लोक द्रलावे, अपना कहना आप कमावे। कह रहे उपदेश करी करी लोक दड़ावे, अपना कहना आप कहावे। वो अपने ज्ञान को खुद कहेगा। पेज नंबर 828 पे भी श्री गुरु ग्रंथ साहिब में दिया है, राग बिलावल महला पांच घरू आठ, अंतर्यामी पुरुष स्वामी अनबोलत ही जाननहार, कि वो बिन बोले सबके मन की बात को जान लेगा। श्री गुरु ग्रंथ साहिब में ही तीन तेरह सौ बीस पेज पे दिया है, सबसे ऊंचा ठाकुर भगवान है। कह रहे हैं सबसे ऊंचा जो भगवान है वो ठाकुर होगा। गुरु ग्रंथ साहिब में ही एक जगह दिया है, संत जना की जात हर स्वामी तुम ठाकुर हर सांगी। मैंने आपको बताया था कल्कि अवतार जो होते हैं उनकी जाति जो होती है वो ठाकुर होती है, मैंने आपको बताया। और ठाकुरों ने में भी पुराना ठाकुर जो होता है उसके अंदर भगवान की शक्ति परकाया प्रवेश आती है।
तभी हमारे विष्णु भगवान को बोला जाता है, तुम ठाकुर मेरे, अपने हाथ बढ़ाओ, द्वार खड़ा तेरे। ऐसे ही जब आप सत्यनारायण की कथा कराते हैं तो पंडित जी जब सत्यनारायण की कथा करने आते हैं तो लाल रंग से गोल चक्र बनाया जाता है और सेंट रोली से बनाया वो चक्र जाता है लाल रंग से और सेंटर पॉइंट पे ठाकुर जी को रख दिया जाता है। लाल रंग क्षत्रिय का प्रतीक है कि वो जो होगा वो क्षत्रिय होगा, ठाकुर क्षत्रिय होते हैं और गोलाकार भूमि के उस सेंटर पॉइंट पे वो ठाकुर आता है, इसलिए वो सत्यनारायण की कथा में गोल चक्र बना के बीच में ठाकुर जी को विराजमान करते हैं। तो वो जो अवतार होते हैं उनकी जाति होती है ठाकुर। तो गुरु ग्रंथ साहिब में 1320 पेज पे दिया है, सबसे ऊँचा ठाकुर भगवान है। अरे वो ठाकुर जो है वो सबसे उच्च भगवान है। तो ये था कि उनकी तुलना में कोई नहीं। आप खुद सोचिए कि आप सूर्य की तुलना किसी से कर सकते हैं? नहीं कर सकते। सूर्य पूरी दुनिया में प्रकाश देने वाला है, पूरी पृथ्वी पे प्रकाश देने वाला है, उसकी तुलना किसी और से नहीं हो सकती। सूर्य एक है ना, दो तो नहीं है ना। तो इसी तरह कल्पांत में ही भगवान का अवतार पूर्ण ज्ञान लेके आता है, अन्य कोई उस पूर्ण ज्ञान को नहीं जानता। तो अब थोड़ा सा टॉपिक बदल देते हैं। टॉपिक है कि वो जो पुरुष आता है उसका बहुत ही अच्छा स्वभाव होता है, अच्छे स्वभाव वाला पुरुष होता है। अथर्ववेद द्वितीय कांडम सूक्त पांच श्लोक एक में दिया है, जिस देह में शक्ति आती है उसे इंद्र कहा जाता है। मैंने आपको बताया था वेदों में, वेद में इन अवतार को इंद्र बोला गया है। तो दिया है, हे इंद्र तू प्रसन्न हो, आगे बढ़, हे शूरवीर, हे रणशील, अर्थात पान अपान के हित के लिए तू आ, मनोहर स्वभाव वाला, हर्ष के लिए तृप्त होता हुआ तू यहाँ आ। कह रहे वो मनोहर स्वभाव वाले होंगे। समझ गए आप? तो अब बात आती है कि ये जो ज्ञान है, मैंने आपको बताया था, ये पुरातन ज्ञान है, ये हमारा पिछला जो सबसे पहले जो चला था, सबसे स्टार्टिंग में जो ज्ञान था पुरातन, वो यही ज्ञान है, सनातन धर्म। सनातन ज्ञान जो है वो पुरातन यही ज्ञान है। मैंने इसका आपको दोहा भी बताया था, महत्ताम तन्नाम गुह्यम पुरुष स्प्रगय ये न भूतम ये न भव्यम। कि महत्वपूर्ण जो नाम की ध्वनि है ये हमारे अंदर छुपी हुई है, ये ना भूतम ये पहले भी नहीं थी, ये ना भव्यम ये आगे भी नहीं होगी। ऐसे ही ये ज्ञान जो होता है ये महाप्रलय में ही दिया जाता है, ना ही ये आगे होता है और ये बाद में भी नहीं रहता, छुपा दिया जाता है। समझ रहे हैं? तो ये दिव्य ज्ञान जो है ये कल्पांत में ही स्वयं भगवान विष्णु अपनी वाहन के अंदर बैठ के कल्कि अवतार रूप में लोगों को देते हैं।
अब आ जाते हैं इसी पुरातन ज्ञान का एक प्रमाण, बहुत ही प्यारा प्रमाण है, मेरा फेवरेट प्रमाण है ये, चरणदास जी की भक्ति सागर, पेज नंबर 423, शब्द वर्णन छियासठ राम बरखा इसमें दिया है। दिया है, अजहु सेव सीख ले गुरु की, कर ले ठौर ठिकाना रे, अमर नगर पहचान सिदौसी, तब नहीं आना जाना रे। हर की भक्ति साधु की संगत, यह मत वेद पुराना रे, चरण दास उपदेश कहत है, परम पुरातन ज्ञाना रे। ये पुरातन ज्ञान होता है, ये केवल कल्पांत में मिलता है और स्वयं गुरु ही इसको देते हैं। मैंने आपको बताया, गुरु जो होती है वो शक्ति निराकार होती है। गुरु कभी भी मां के गर्भ से नहीं आता। उस सूक्ष्म शक्ति को गुरु बोला जाता है, जो भगवान की निराकार शक्ति होती है उसे गुरु बोला जाता है, और जो इस ज्ञान को देता है उसे शिक्षक बोला जाता है। गुरु तो निराकार होता है। गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वरा, गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। गुरु तो परमात्मा की उपाधि है। गुरु किसी को भी अपने आगे नहीं लगाना चाहिए। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, जितने भी हमारे महापुरुष आए उन सब ने अपने पीछे दास लगाया, गुरु किसी ने भी नहीं लगाया। पर आज का समय ऐसा है कि आपको पता है कि इतने लोग हैं जो अपने आगे ऐसे इन सब उपाधियों का प्रयोग करते हैं। सही है, तो चलिए उस पे तो हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे, जो करते हैं वो करते रहें। तो ये प्रमाण आपने देख लिया। अच्छा, अब बात आती है कि जब वो अवतार आता है तो ज्ञान रूपी घोड़े पे सवार होता है और मन रूपी घोड़े पे सवार होता है और ज्ञान रूपी तलवार से आदमी के अंदर के राक्षस को मारता है। वो कोई खून खराबा नहीं करता। भगवान कभी भी किसी को नहीं मारते। भगवान तो केवल ज्ञान रूप से मारते हैं। हमारे सनातन धर्म में एक सीख दी जाती है कि अहिंसा परमो धर्म है। अहिंसा परमो धर्म है। हम किसी जीव को दुख तक नहीं दे सकते, मारना तो बहुत दूर की बात है। तो जब भी महापुरुष आते हैं तो वो ऐसे नहीं करते कि लोगों का खून खराबा करते हैं या कुछ करते हैं, वो ज्ञान रूप से मारते हैं। एक होता है अस्त्र और एक होता है शस्त्र। शस्त्र काटने के काम आता है, जैसे चाकू, तलवार, ये सब शस्त्र हो गए। लेकिन अस्त्र जो होता है उसमें कोई देवता या कोई मंत्र निकल के और मारता है, यानी ज्ञान रूप से मारता है, वो अस्त्र होता है। और जो देह पर वार करता है वो शस्त्र होता है।
तो जब महापुरुष आते हैं तो वो ज्ञान रूपी अस्त्रों से आदमी के अंदर के राक्षस को मारते हैं, ना कि बाहर से खून खराबा करते हैं। पर आज लोगों की धारणा बनी हुई है कि भाई कल्कि अवतार जब आएँगे तो घोड़े पे सवार होके आएँगे और तलवार से सारे राक्षसों का अंत कर देंगे। भाई भगवान किसी को नहीं मारते, आप लोगों ने अपने मरने के इंतजाम खुद कर रखे हैं। आज दुनिया में इतने बड़े बड़े हथियार बना दिए, सब बना दिए, तो क्या है ये हमारे मरने के इंतजाम ही तो है। समझ रहे हैं आप मेरी बात को? तो भगवान कभी किसी को नहीं मारते, हमारे काम ही, हम खुद ही नेचर को हार्म पहुंचा के, प्रकृति को नुकसान पहुंचा के अपनी कब्र खुद खोदते हैं। देखिए, जैसे एक होता है, आप कोई भी घर किराए पे लेते हैं तो जब आप उसमें रेंट में लेते हैं और उसमें रहते हैं तो आप उसकी इतनी केयर नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि वो आपका अपना घर नहीं है। आपको पता है एक दिन मुझे यहाँ से बदल के अपने घर में जाना है, जो मैं खुद बनाऊंगा, उसको, उसको मैं ध्यान से रखूंगा। लेकिन आज देखा जाए तो इंसान का केवल एक इकलौता घर हमारी धरती है, और जो हमारा इकलौता घर है हम उसे ही खराब करने में लगे हुए हैं। जो हमारा इकलौता एक घर है हम उसको ही खराब करने में लगे हुए हैं। जैसे कि हमारे कितने घर पड़े हो, आपको पता है धरती, जीवन जो है वो इस धरती पर ही है, और ये नहीं है ना तो फिर कहानी खराब है। समझ रहे होंगे आप मेरी बात। तो ये जो दिव्य ज्ञान है ये पुरातन ज्ञान होता है, और केवल कल्प के अंत में स्वयं भगवान का अवतार ही इस पुरातन ज्ञान का ज्ञान लोगों को कराता है। तो हमारे सनातन धर्म में अहिंसा परमो धर्म है, इसलिए कभी भी जब भी महापुरुष आते हैं तो वो ज्ञान से मारते हैं। ऐसे ही जब कल्कि अवतार आएंगे तो आदमी के अंदर के राक्षस को ज्ञान से मार देंगे, वो कोई खून खराबा नहीं करेंगे। और आध्यात्म की शुरुआत जो होती है वो दसवें दरवाजे से होती है। दसवें दरवाजे के नीचे की जितनी भी ये ध्वनियां होती हैं ये सब इस दसवें दरवाजे तक पहुंचने की पहली सीढ़ी है। लेकिन यहां से आध्यात्म की शुरुआत नहीं होती। आध्यात्म की शुरुआत जब भी होती है तो वो दसवें दरवाजे से होती है। दसवां दरवाजा आपको पता है वो यहाँ होता है। नौ द्वार आपको पता है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। नौ द्वारों को छोड़ के जो दसवें को दर्शाए उस गुरु को छोड़ के अंत कहीं मत जाए। जो इस दसवें द्वार को आपको दर्शाएगा, जब शब्द रूप का अभ्यास लोग करते हैं, जब इस दसवें दरवाजे पे पहुंच के इसके अंदर जो ध्वनियां हैं, बीन बंसी तुंकार अनेक ध्वनियां हैं, जब उनका अनुसंधान इंसान करते हैं तो अपनी दिव्य दृष्टि इंसान खोलते हैं। ये third eye of Lord Shiva, ये दिखाते हैं ना यहाँ पे थर्ड आई।
तब ये पाइनियल ग्लैंड होता है, ये ईड़ा पीड़ा और सुषमना। तो ये जो सुषमना है, ये जब खुलती है तो इसमें थर्ड आई खुलती है। यहाँ पे दिव्य ज्ञान परमात्मा के दर्शन होते हैं। पुराने जो योगी थे हमारे, वो अपनी इसी थर्ड आई से ब्रह्मांड और सारे लोग घूमते रहते थे। उन्हें कोई स्पेसशिप और कोई इनकी रॉकेट वगैरह की ज़रूरत नहीं थी कि अर्थ से बाहर जाने के लिए। वो अपने अंदर में ही पूरी दुनिया घूम लेते थे, पूरा ब्रह्मांड घूम लेते थे। जो पिंडे सोई ब्रह्मांडे, जो पिंड में है वही ब्रह्मांड में है। समझ रहे होंगे आप मेरी बात को। तो हमारे जो पुराने लोग थे, आपने देखा होगा ऐसे ऐसी चीज़ें बनी हुई हैं, जैसे आपके पिरामिड हो गए, समझ रहे हैं, आपका बरमूडा ट्रायंगल हो गया, ऐसे ऐसे मंदिर बने हुए हैं जो आज की टेक्नोलॉजी कभी बना भी नहीं सकती। तो वो ऐसा कौन सा ज्ञान था उनके पास जो उन्होंने इतनी बड़ी टेक्नोलॉजियाँ बना दी, कैसे बना दी, क्या ज्ञान था उनके पास? वो पुरातन ज्ञान था, वही दिव्य ज्ञान था जिसे बिना प्रकृति को नुकसान पहुंचाए वो दिव्य ज्ञान चलता था। और ये जो आज ज्ञान है ना, ये उसके पैरों की धूल भी नहीं है उस ज्ञान के। वो पुरातन ज्ञान की मैं बात कर रहा हूं। और कल्पांत में जब भगवान का अवतार आता है तो ये पुरातन ज्ञान हम लोगों की कोई किसी की भी हम लोगों की इतनी औकात नहीं थी कि हम इस ज्ञान को जान पाते। लेकिन जब भगवान का अवतार आता है तो अपने जीवों को बचाने के लिए वो इस दसवें द्वार का ज्ञान देके अपने जीवों को सतलोक ले जाता है। तो उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ रही होगी मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। पूरा ज्ञान केवल कल्पांत में भगवान का अवतार ही आके देता है और कोई इस ज्ञान को नहीं दे सकता। तो जैसा कि मैंने आपको बात बताई कि आज का टॉपिक हमने डिस्कस किया कि अवतार जो होता है वो सबसे डिफरेंट होते हैं और उनके जैसा धरती पे कोई नहीं होता। और ये जो ज्ञान होता है ये पुरातन होता है, ये कल्पांत में दिया जाता है, ये महाप्रलय में दिया जाता है, जिससे कि नई सृष्टि की रचना की जा सके। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। अगला वीडियो जल्दी आएगा, हो सकता है दो दिन में वीडियो आ जाए अगला। और अगला वीडियो अब मैं हमारा जो कंटेंट रहेगा वो यही रहेगा और हमारे जो टॉपिक्स हैं वो अब बहुत ही जानदार होते जाएंगे। अभी तक मैंने आपको अवतार के बारे में इस आज तक की जो वीडियोस हैं उनमें मैंने आज अवतार के बारे में आपको डीप करके समझाया था। अब हम आगे जो बात करेंगे उस वो ये भी बात करेंगे कि अवतार की पहचान क्या होंगी, उसके शारीरिक चिन्ह क्या होते हैं, अवतार कहाँ पे आता है, किस जगह आता है, इन सब बातों पे हम बात करेंगे। अभी तो टॉपिक में कुछ भी नहीं है, समझ लीजिए। अभी आगे ऐसे ऐसे टॉपिक है कि आपको इतना मज़ा आएगा कि आप मोबाइल छोड़ के नहीं जाओगे, पता आपको।
और ये ज्ञान मैं आपको बताना चाहूँगा, ये ज्ञान ऐसा है कि आप ये ना समझें कि ये आ, हमें मेन चीज़ें कब पता चलेंगी या कुछ चलेगा। ये ज्ञान ऐसा है, हरि कथा हरि कथा अनंता। इस ज्ञान को इन छोटे वीडियोस में कन्वर्ट करना बहुत कठिन है, इसलिए चीज़ों को समझाने के लिए ये एक एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको अगर ऐसा लग रहा होगा कि यहाँ पे हमारा टाइम वेस्ट हो रहा है, कुछ हो रहा है, लेकिन ये एक एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इन चीज़ों को आपने नहीं जाना तो आप कुछ भी नहीं जान पाएंगे। तो आगे के टॉपिक बहुत ही ज़बरदस्त होने वाले हैं। एक टॉपिक आगे ये भी लेना है, एक भाई का प्रसंग था कि युगों की गणना बताइए, कैसे कलयुग का अंत हो गया है, कैसे आपने हिसाब लगाया, कैसे क्या करा। तो हम एक टॉपिक थोड़े दिनों बाद, दो चार वीडियो के बाद एक टॉपिक ये भी लेने वाले हैं कि कलयुग की गणना हम बताएंगे, कल्पांत कैसे हो गया है, कैसे सतयुग के चरण पड़ चुके हैं, कैसे सतयुग आने वाला है, ये सब हम उसमें डिस्कस करेंगे। तो तब तक के लिए आज का वीडियो को एंड करते हैं कल्कि भगवान के लिए प्यारे प्यारे शेरों से। तो पहला शेर अर्ज है, आतिज़्ब गालिब इश्क है, हर नाम जिस पर जोर नहीं, ना लगाए से लगती है ना बुझाए से बुझती है। कह रहे आतिश गालिब इश्क है, हर नाम जिस पर जोर नहीं, ना लगाए से लगती है और ना ही बुझाए से बुझती है। फिर कह रहे हैं हर नाम सौ के दीद में सब कुछ भुला दिया, जब मैं सनम को ढूंढता था अब सनम मुझे। फिर अर्ज किया है, हर नाम एक तमाशा है, कार जाहे उल्फत का, दिल किसी का होता है बस किसी का चलता है। फिर बोल रहे हैं, हर नाम आखिर क्या करें मजबूर या नाकामियां, इश्क आखिर इश्क है हम तुम इसका क्या करें। हर नाम मोहब्बत, ये मेरा फेवरेट है, मेरा फेवरेट है ये, ये आप लोगों का भी फेवरेट बन जाएगा, इसको ध्यान से सुनिए। हर नाम मोहब्बत तप से ना तमाम होती है, ना सुबह होती है इसकी ना शाम होती है। कह रहे हैं हर नाम मोहब्बत तप से ना तमाम होती है। दुनिया भर के तप कर लो, तपस्याएं कर लो, उससे मोहब्बत नहीं होती। ये जो मोहब्बत होती है ना तो इसकी सुबह होती है ना शाम होती है। एक मैडम ने मुझसे पूछा था कि आप पूरे दिन की दिनचर्या दिखाइए, आप कैसे साधना करते हैं या क्या करते हैं, तो ये उनका जवाब है, हर नाम मोहब्बत तप से ना तमाम होती है। हर नाम से मोहब्बत करनी है तो ऐसा नहीं कि आप तप में बैठे हैं।
ना सुबह होती है ना शाम होती है, ये तो हर समय चलती है, हर समय प्रभु से लॉग लगी रहती है। उसी के बारे में सोचो, उसी की सुनो, उसी की बोलो, ये होता है हर नाम से लगना। नेक्स्ट है, अब इस लास्ट शेर ते शेर से इस वीडियो को एंड करते हैं। इस दुनिया का एतबार भी हर नाम क्या करें, आँसू भी अपनी आंखों, आँसू भी अपनी आंख का अपना नहीं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त चाहूँगा। अगला वीडियो बहुत ज़बरदस्त होने वाला है, बहुत ही अच्छा टॉपिक आने वाला है अगर अगले वीडियो में। धीरे धीरे अब हम टॉपिक को फिर से इंटरेस्टिंग बना देंगे, क्योंकि अभी तक चीज़ों को जानना बहुत ज़रूरी था, इसलिए टॉपिक थोड़ा सा वास्ट लिया गया। आगे बहुत अच्छे टॉपिक आने वाले हैं, तो तब तक के लिए जय श्री।